नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में हार्दिक स्वागत है। लीजिए आज एक और कहानी के साथ प्रस्तुत हैं। नाम है इसका मेरा वतन और इसे लिखा है विष्णु प्रभाकर जी ने। आइए शुरू करते हैं। उसने सदा की भांति तहमद लगा लिया था और फैज ओढ़ ली थी। उसका मन कभी कभी साइकिल के ब्रेक की तरह तेज़ी से झटका देता, परंतु पैर यंत्रवत आगे बढ़ते चले जाते। यद्यपि इस शक्ति प्रयोग के कारण वो बेतरह कांप कांप जाता, पर उसकी गति में तनिक भी अंतर न पड़ता। देखने वालों के लिए वो एक अर्ध विक्षिप्त से अधिक कुछ नहीं था। वे अक्सर उसका मज़ाक उड़ाया करते। वे कहकहे लगाते और ऊँचे स्वर में गालियाँ देते, पर जैसी ही उनकी दृष्टि उठती, न जाने उन निरीह, भावहीन फटी फटी आँखों में क्या होता कि वे सहम सहम जाते। सोडा वाटर के उफान की तरह उठने वाले कहकहे मर जाते और वो नज़र दिल की अंदरूनी बस्ती को शोले की तरह सुलगाती हुई फिर नीचे झुक जाती। वे फुसफुसाते, ज़रूर इसका सब कुछ लुट गया है। अरे इसके रिश्तेदार मारे गए हैं। नहीं नहीं, ऐसा लगता है काफिरों ने इसके बच्चों को इसी के सामने आग में भून दिया है या भालों की नोक पर टिकाकर तब तक घुमाया है जब तक उनकी चीख पुकार बिल्ली की मिमियाहट से चिड़िया के बच्चे की चींची में पलटती हुई खत्म नहीं हो गई है। और ये सब देखता रहा है। हाँ, ये देखता रहा है। वही खौफ इसकी आँखों में उतर आया है। उसी ने इसके रोम रोम को जकड़ लिया है। वो इसके लहू में इस तरह घुल मिल गया है कि इसे देखकर डर लगता है। डर? किसी ने कहा, इसकी आँखों में मौत की तस्वीर है। वो मौत जो कत्ल, खुरेजी और फांसी का निज़ाम संभालती है। एक बार राह चलते दर्दमंद ने एक दुकानदार से पूछा, ये कौन है? दुकानदार ने जवाब दिया, मुसीबत जदा है जनाब, अमृतसर में रहता था। काफिरों ने सब कुछ लूट कर इसके बीबी बच्चों को ज़िंदा आग में जला दिया। ज़िंदा? राहगीर के मुँह से अचानक निकल गया। दुकानदार हंसा, अरे जनाब, किस दुनिया में रहते हैं? वे दिन बीत गए जब आग काफिरों के मुर्दों को जलाती थी, अब तो वो जिंदों को जलाती है। राहगीर ने तब अपनी कड़वी भाषा में काफिरों को वो सुनाई वो सुनाई कि दुकानदार ने खुश होकर उसे बैठने के लिए कहा। उसे जाने की जल्दी थी, फिर भी वो जरा सा बैठकर उसने कहा, कोई बड़ा आदमी जान पड़ता है। जी हाँ, वकील था, हाई कोर्ट का बड़ा वकील, लाखों रुपए की जायदाद छोड़ आए हैं। अच्छा जनाब, आदमी आसानी से पागल नहीं होता, चोट लगती है तभी दिल टूटता है, और जब एक बार टूट जाता है तो फिर नहीं जुड़ता।
आजकल चारों तरफ़ यही कहानी है। मेरा घर का मकान नहीं था, लेकिन दुकान में सामान इतना था कि तीन मकान खरीदे जा सकते थे। जी हाँ, राहगीर ने सहानुभूति से भरकर कहा, आप ठीक कहते हैं, पर आपके बाल बच्चे तो सही सलामत आ गए हैं ना? जी हाँ, खुदा का फजल है, मैंने उन्हें पहले ही भेज दिया था। जो पीछे रह गए थे उनकी ना पूछिए, रोना आता है। खुदा गारत करे हिंदुस्तान को। राहगीर उठा, उसने बात काटकर इतना ही कहा, देख लेना, एक दिन वो गारत होकर रहेगा। खुदा के घर में देर है, पर अंधेर नहीं। और वो चला गया। परंतु उस अर्धविक्षिप्त के कार्यक्रम में कोई अंतर नहीं पड़ा। वो उसी तरह धीरे धीरे बंजारों में से गुजरता, शरणार्थियों की भीड़ में धक्के खाता, परंतु उस ओर देखता नहीं। उसकी दृष्टि तो आसपास की दुकानों पर जा अटकती थी। जैसे मिकनातीस लोहे को खींच लेता है, वैसे ही वे बेजुबान इमारतें जो जगह जगह पे खंडहर की शक्ल में पलट चुकी थीं, उसकी नज़र को और उसके साथ साथ उसके मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार सभी को अपनी ओर खींच लेती थीं। और फिर उसे जो कुछ याद आता, वो उसे पैर के तलुए से होकर सिर में निकल जाने वाली सूली की तरह काटता हुआ उसके दिल में घुमड़ घुमड़ उठता। इसी कारण वो मर नहीं सका, केवल सिसकियाँ भरता रहा। उन सिसकियों में न शब्द थे, न आँसू। बेबस सूखी हिचकियों की तरह उसे बेजान किए रहती थी। सहसा उसने देखा, सामने उसका अपना मकान आ गया है। उसके अपने दादा ने उसे बनवाया था। उसके ऊपर के कमरे में उसके पिता का जन्म हुआ था। उसी कमरे में उसने अपनी आँखें खोली और उसी कमरे में उसके बच्चों ने पहली बार प्रकाश किरण का स्पर्श पाया था। उस मकान के कण कण में उसके जीवन का इतिहास अंकित था। उसे फिर बहुत सी कहानियाँ याद आने लगी। वो उन कहानियों में इतना डूब गया कि उसे परिस्थिति का तनिक भी ध्यान नहीं रहा। वो यंत्रवत जीने पे चढ़ने के लिए आगे बढ़ा, जैसे वो सदा करता था और उसने घंटी पर हाथ रखा। बेजान घंटी शोर मचाने लगी और तभी उसकी नींद टूट गई। उसने घबराकर चारों तरफ़ देखा। वहाँ सब एक ही जैसे आदमी नहीं थे। वे एक जैसी जबान भी नहीं बोलते थे। फिर भी उनमें ऐसा कुछ था जो उन्हें एक बना रहा था और वो इस एक में अपने लिए कोई जगह नहीं पाता था। उसने तेज़ी से आगे बढ़ जाना चाहा, पर तभी ऊपर से एक व्यक्ति उतर आया। उसने ढीला पजामा और कुर्ता पहना था। पूछा, कहिए जनाब, वो अचकचाया? जी।
जनाब किसे पूछते थे? जी, मैं पूछता था कि मकान खाली है। ढीले पजामे वाले व्यक्ति ने उसे ऐसे देखा जैसे वो कोई चोर या उठाई गिरा हो। फिर मुँह बनाकर तलखी से जवाब दिया, जनाब तशरीफ़ ले जाइए वरना आगे उसने क्या कहा वो ये सुनने के लिए वहाँ नहीं रुका। उसकी गति में तूफ़ान भर गया। उसके मस्तिष्क में बवंडर उठ खड़ा हुआ और उसका चिंतन गति की चट्टान पर टकराकर पाश पाश हो गया। उसे जब होश आया तो वो अनारकली से लेकर माल तक का समूचा बाज़ार लांग चुका था। वो बहुत दूर निकल आया था। वहाँ आकर वो तेज़ी से कांपा। एक टीस ने उसे कुरेद डाला। जैसे बढ़ई ने पेंच में पेंचकश डालकर पूरी शक्ति के साथ उसे घुमाना शुरू कर दिया हो। हाईकोर्ट की शानदार इमारत उसके सामने थी। वो दृष्टि गड़ाकर उसके कंगूरों को देखने लगा। उसने बरामदे की कल्पना की। उसे याद आया कि वो कहाँ बैठता था। वो कौन से कपड़े पहनता था कि सहसा उसका हाथ सिर पर गया, जैसे उसने सांप को छुआ हो। उसने उसी क्षण हाथ खींच लिया, पर मोहक स्वप्नों ने उस रंगीन दुनिया की रंगीनी को उसी तरह बनाए रखा। वो तब इस दुनिया में इतना डूब चुका था कि बाहर की जो वास्तविक दुनिया है, वो उसके लिए मृग तृष्णा बन गई थी। उसने अपने पैरों के नीचे की धरती को ध्यान से देखा, देखता रहा। सिनेमा की तस्वीरों की तरह अतीत की एक दुनिया, एक शानदार दुनिया उसके अंत स्थल पर उतर आई। वो इस धरती पर चला करता था। उसके आगे पीछे उसे नमस्कार करते, सलाम झुकाते बहुत से आदमी आते जाते थे। दूसरे वकील हाथ मिलाकर शिष्टाचार प्रदर्शित करते और विचारों के हनुमान ने समुद्र पार करने के लिए छलांग लगाई। उसका ध्यान जज के कमरे पर जाकर केंद्रित हो गया। जब वो अपने केस में बहस शुरू करता तो कमरे में सन्नाटा छा जाता। केवल उसकी वाणी की प्रतिध्वनि ही गूंजा करती थी। केवल मिलॉर्ड शब्द बार बार उठता और मिलॉर्ड कलम रखकर उसकी बात सुनते। हनुमान फिर कूदे। अब वो इस बार एसोसिएशन के कमरे में आ गया था। इस कमरे में न जाने कितने बेबाक कहकहे लगाए उसने, कितनी बार राजनीति पर उत्तेजित कर देने वाली बहसें की, महापुरुषों को श्रद्धांजलियाँ अर्पित की, विदा और स्वागत के खेल खेले। अब वो उस कुर्सी के बारे में सोचने लगा जिस पर वो बैठा करता था। उसे कमरे की दीवार के साथ साथ दरवाजे के पायदान की याद भी आ गई। कभी कभी ये छोटी छोटी तफसीलें आदमी को कितना सुकून पहुंचाती हैं।
इसीलिए वो सब कुछ भूल कर सदा की तरह झूमता हुआ आगे बढ़ा। पर तभी जैसे किसी ने उसे कचोट लिया। उसने देखा कि लॉन की हरी घास मिट्टी में समा गई है, रास्ते बंद हैं। केवल डरावनी आँखों वाले सैनिक मशीन गन संभाले और हेलमेट पहने तैयार खड़े हैं कि कोई आगे बढ़े और वे शूट कर दें। हमने हरी वर्दी वाले होमगार्डों को भी देखा और देखा कि राइफल थामे पठान लोग जब मन में उठता है तब फायर कर देते हैं। वे मानो छड़ी के स्थान पर राइफल का प्रयोग करते हैं और उनके लिए जीवन की पवित्रता बंदूक की गोली की सफलता पर निर्भर करती है। उसे स्वयं जीवन की पवित्रता से अधिक मोह नहीं था। वो खंडहरों के लिए आँसू भी नहीं बहाता था। उसने अग्नि की प्रज्वलित लपटों को अपनी आँखों से उठते देखा था। तब उसे खांडव वन की याद आ गई थी, जिसकी नींव पर इंद्रप्रस्थ सरीखे वैभवशाली और कलामय नगर का निर्माण हुआ था। तो क्या इस महानाश की उस कला के कारण महाभारत संभव हुआ, जिसने इस अभागे देश के मदोन्मत किंतु जर्जरित शौर्य को सदा के लिए समाप्त कर दिया? क्या आज फिर वही कहानी दोहराई जाने वाली है? एक दिन उसने अपने बेटे से कहा, ज़िंदगी न जाने क्या क्या खेल खेलती है। वो तो बहरूपिया है। दूसरी दुनिया बनाते हमें देर नहीं लगती। परमात्मा ने मिट्टी इसीलिए बनाई है कि हम उसमें से सोना पैदा करें। बेटा बाप का सच्चा उत्तराधिकारी था। उसने परिवार को एक छोटे से कस्बे में छोड़ा और आप आगे बढ़ गया। वो अपनी उजड़ी हुई दुनिया फिर से बसा लेना चाहता था। तभी अचानक छोटे भाई का तार मिला। लिखा था, पिताजी न जाने कहाँ चले गए। तार पढ़कर बड़ा भाई घबरा गया। वो तुरंत घर लौटा और पिता की खोज करने लगा। उसने मित्रों को लिखा, रेडियो पर समाचार भेजे, अखबारों में विज्ञापन निकलवाए, सब कुछ किया, पर वो ये नहीं समझ सका कि आखिर वे कहाँ गए और क्यों गए। वो उसी उधेड़ बुन में था कि एक दिन सवेरे सवेरे क्या देखता है कि उसके पिता चले आ रहे हैं, शांत, निर्द्वंद्व और निर्लिप्त। आप कहाँ चले गए थे? प्रथम भावोद्रेक समाप्त होने पर उसने पूछा। शांत मन से पिता ने उत्तर दिया, लाहौर। लाहौर? पुत्र अविश्वास से कांप उठा। आप लाहौर गए थे? हां। कैसे? पिता बोले, रेल में बैठकर गया था और रेल में बैठकर आया हूँ। आप वहाँ क्यों गए थे? क्यों गया था? जैसे उनकी नींद टूटी। उन्होंने अपने आप को संभालते हुए कहा, वैसे ही देखने के लिए चला गया था और आगे की बहस से बचने के लिए वो उठकर चले गए।
उसके बाद उन्होंने इस बारे में किसी प्रश्न का जवाब देने से इंकार कर दिया। पुत्रों ने पिता में आने वाले इस परिवर्तन को देखा, पर न तो वे उन्हें समझा सकते थे, न उन पर क्रोध कर सकते थे। हाँ, पंजाब की बात चलती तो आह भरकर कह देते थे, गया पंजाब। पंजाब अब कहाँ है? पुत्र फिर काम पर लौट गए, वे भी घर की व्यवस्था करने लगे। इसी बीच में वे फिर एक दिन लाहौर चले गए, परंतु इससे पहले कि उनके पुत्र इस बात को जान सके वे लौट आए। पत्नी ने पूछा, आखिर क्या बात है? कुछ नहीं कुछ नहीं कैसे? आप बार बार वहाँ क्यों जाते हैं? तब कई क्षण चुप रहने के बाद उन्होंने धीरे से कहा, क्यों जाता हूँ? क्योंकि वो मेरा वतन है। मैं वहीं पैदा हुआ हूँ। वहाँ की मिट्टी में मेरी ज़िंदगी का राज छिपा है। वहाँ की हवा में मेरे जीवन की कहानी लिखी हुई है। पत्नी की आँखें भर आईं और बोली, पर अब क्या? अब तो सब कुछ गया। हाँ, सब कुछ गया। मैं जानता हूँ कि अब कुछ नहीं हो सकता, पर न जाने क्या होता है। उसकी याद आते ही मैं अपने आप को भूल जाता हूँ और मेरा वतन मिकनातीस की तरह मुझे अपनी ओर खींच लेता है। पत्नी ने जैसे पहली बार अपने पति को पहचाना हो, आवाक सी दो क्षण वैसी ही बैठी रही। फिर बोली, आपको अपने मन को समझाना चाहिए। जो कुछ चला गया उसका दुख तो ज़िंदगी भर सालता रहेगा। भाग्य में यही लिखा था, पर अब जानबूझकर आग में कूदने से क्या लाभ? हाँ, अब तो जो कुछ बचा है उसी को सहेज कर गाड़ी खींचना ठीक है, उसने पत्नी से कहा और फिर जी जान से नए कार्य क्षेत्र में जुट गया। उसने फिर वकालत का चोगा पहन लिया। उसका नाम फिर बार एसोसिएशन में गूंजने लगा। उसने अपनी ज़िंदगी को भूलने का पूरा पूरा प्रयत्न किया और शीघ्र ही वो अपने काम में इतना डूब गया कि देखने वाले दांतों तले उंगली दबाकर कहने लगे, इन लोगों में कितना जीवट है। सैकड़ों वर्षों में अनेक पीढ़ियों ने अपने को खपाकर जिस दुनिया का निर्माण किया था, वो क्षण भर में राख का ढेर हो गई और बिना आँसू बहाए उसी तरह दुनिया ये लोग क्षणों में बना देना चाहते हैं। उनका अचरज ठीक था। तंबुओं और कैंपों के आसपास, सड़कों के किनारे, राह से दूर भूत प्रेतों के चिर परिचित अड्डों में, उजड़े गाँवों में, खोले और खादर में, जहाँ कहीं भी मनुष्य की शक्ति कुंठित हो चुकी थी, वहीं ये लोग पहुँच जाते थे और पादरी के नास्तिक मित्र की तरह नरक को स्वर्ग में बदल देते थे। इन लोगों ने जैसे कसम खाई थी कि धरती असीम है, शक्ति असीम है, फिर निराशा कहाँ रह सकती है?
ठीक उसी समय जब उसका बड़ा पुत्र अपनी दुकान का मुहूर्त करने वाला था, उसे एक बार फिर छोटे भाई का तार मिला। पिताजी पाँच दिन से लापता हैं। पढ़कर वो क्रुद्ध हो उठा और तार के टुकड़े टुकड़े कर कर उसने दूर फेंक दिए। चिनचिना कर बोला, वे नहीं मानते तो उन्हें अपने किए का फल भोगना चाहिए। वे अवश्य लाहौर गए होंगे। उसका अनुमान सच था। जिस समय वे यहाँ चिंतित हो रहे थे, उसी समय लाहौर के एक दुकानदार ने एक अर्धविक्षिप्त व्यक्ति को, जो तहमद लगाए, फैज कैप ओढ़े फटी फटी आँखों से चारों ओर देखता हुआ घूम रहा था, पुकारा, शेख साहब, अरे सुनिए तो, बहुत दिनों में दिखाई दिए, कहाँ चले गए थे? उस अर्धविक्षिप्त पुरुष ने थकी हुई आवाज़ में जवाब दिया, मैं अमृतसर चला गया था। क्या? दुकानदार ने आँखें फाड़ कर कहा, अमृतसर? हाँ, अमृतसर गया था। अमृतसर मेरा वतन है। दुकानदार की आँखें क्रोध से चमक उठी और बोला, मैं जानता हूँ, अमृतसर में साढ़े तीन लाख मुसलमान रहते थे, पर आज एक भी नहीं है। हां, वहाँ आज एक भी मुसलमान नहीं है। काफिरों ने सबको भगा दिया, पर हमने भी कसर नहीं छोड़ी। आज लाहौर में एक भी हिंदू या सिख नहीं है और कभी होगा भी नहीं। वो हंसा, उसकी आँखें चमकने लगी। उसमें एक ऐसा रंग भर गया जो बेरंग था और वो हंसता चला गया, हंसता चला गया। वतन, धरती, मोहब्बत, सब कितनी छोटी छोटी बातें हैं। सबसे बड़ा मज़हब है, दीन है, खुदा का दीन। जिस धरती पर खुदा का बंदा रहता है, जिस धरती पर खुदा का नाम लिया जाता है, वो मेरा वतन है। वही मेरी धरती है, वही मेरी मोहब्बत है। दुकानदार ने धीरे से अपने दूसरे साथी से कहा, आदमी जब होश खो बैठता है तो कितनी सच्ची बात कहता है। साथी ने जवाब दिया, जनाब, तब उसकी जबान से खुदा बोलता है। बेशक, उसने कहा और मुड़कर उस अर्धविक्षिप्त से बोला, शेख साहब, आपको घर मिला? सब मेरे ही घर हैं। दुकानदार मुस्कुराया, लेकिन शेख साहब, जरा बैठिए तो। अमृतसर में किसी ने आपको पहचाना नहीं? वो ठहाका मारकर हंसा, तीन महीने जेल में रहकर लौटा हूँ। सच? हाँ, उसने आँखें मटका कर कहा, तुम जीवट के आदमी हो। और तब दुकानदार ने खुश होकर उसे रोटी और कबाब मंगा कर दिए। लापरवाही से उन्हें पल्ले में बांधकर और एक टुकड़े को चबाता हुआ वो आगे बढ़ गया। दुकानदार ने कहा, अजीब आदमी है, किसी दिन लखपति था, आज फाका मस्त है। खुदा अपने बंदों का खूब इम्तिहान लेता है।
अरे जन्नत ऐसों को ही मिलता है। जी हाँ, हिम्मत भी खूब है, जानबूझकर आग में जा कूदा। भाई वतन की याद ऐसी ही होती है। उसके साथी ने जो दिल्ली का रहने वाला था कहा, अब भी जब मुझे दिल्ली की याद आती है तो दिल भर जाता है। उतने कष्ट की कल्पना करना जो दूसरों ने भोगा है असंभव जैसा है। फिर भी यातना की समानता के कारण दो मित्र व्यक्तियों की संवेदना एक बिंदु पर आकर एक हो जाती है। वो आगे बढ़ रहा था। माल पर भीड़ बढ़ रही थी। कारें भी कम नहीं थीं। अंग्रेज़, एंग्लो इंडियन तथा ईसाई नारियाँ पहले की तरह ही बाज़ार में देखी जा सकती थीं। फिर भी उसे लगा कि वो माल जो उसने देखी थी ये नहीं है। शरीर अवश्य कुछ वैसा ही है, पर उसकी आत्मा वो नहीं है। लेकिन ये भी उसकी दृष्टि का दोष था। कम से कम वे लोग जो वहाँ घूम रहे थे, उनका ध्यान आत्मा की ओर नहीं था। एकाएक वो पीछे मुड़ा। उसे रास्ता पूछने की ज़रूरत नहीं। बैल अपनी डगर को पहचानते हैं। उसके पैर भी दृढ़ता से रास्ते पर बढ़ रहे थे और विश्वविद्यालय की आलिशान इमारत एक बार फिर सामने आ रही थी। उसने नुमाइश की ओर एक दृष्टि डाली, फिर बुलनर के बुत की तरफ़ से होकर वो अंदर चला गया। उसे किसी ने नहीं रोका। वो लॉ कॉलेज के सामने निकल आया। उसी क्षण उसका दिल एक गहरी हुक से टीसने लगा। कभी वो इस कॉलेज में पढ़ा करता था। वो कांपा, उसे याद आया उसने इस कॉलेज में पढ़ाया भी है। वो फिर कांपा, हुक फिर उठी, उसकी आँखें भर आईं, उसने मुँह फेर लिया। उसके सामने अब वो रास्ता था जो उसे दयानंद कॉलेज ले जा सकता था। एक दिन पंजाब विश्वविद्यालय दयानंद विश्वविद्यालय कहलाता था। तभी एक भीड़ उसके पास से निकल आई। वे प्रायः सभी शरणार्थी थे, बेघर, बेजर, लेकिन उन्हें देखकर उनका दिल पिघला नहीं, कड़वा हो आया। उसने चीख चीख कर उन्हें गालियाँ देनी चाहिए। तभी पास से जाने वाले दो व्यक्ति उसे देखकर ठिठक गए। एक ने रुककर उसे ध्यान से देखा, दृष्टि मिली, वो सिहर उठा। सर्दी गहरी हो रही थी और कपड़े कम थे। वो तेज़ी से आगे बढ़ा। वो जल्दी से जल्दी कॉलेज कैंपस में पहुँच जाना चाहता था। उन दो व्यक्तियों में से एक ने कहा, जिसने उसे पहचाना था, दूसरे से कहा, मैं इसको जानता हूँ। कौन है? हिंदू। साथी अचकचाया, हिंदू? हाँ, हिंदू। लाहौर का एक मशहूर वकील। और कहते कहते उसने ओवरकोट की जेब से पिस्तौल निकाल लिया। वो आगे बढ़ा और उसने कहा, ज़रूर यहाँ मुखबरी करने आया है। उसके बाद गोली चली। एक हल्की सी हलचल, एक साधारण सी खटपट।
एक व्यक्ति चलता चलता लड़खड़ाया और गिर पड़ा। पुलिस ने उसे देखकर भी अनदेखा कर दिया। परंतु जो अनेक व्यक्ति कौतूहलवश उस पर झुक आए थे, उनमें से एक ने उसे पहचान लिया। वो हतप्रभ रह गया और यंत्रवत पुकार उठा, मिस्टर पुरी, तुम यहाँ कैसे? मिस्टर पुरी ने आँखें खोली। उनका मुख श्वेत हो गया था और उस पर मौत की छाया मंडरा रही थी। उन्होंने पुकारने वाले को देखा और पहचान लिया। धीरे से कहा, हसन? आँखें फिर मिच गईं। बदहवास हसन ने चिल्लाकर सैनिक से कहा, अरे जल्दी करो, टैक्सी लाओ, मेयो अस्पताल चलना है अभी। भीड़ बढ़ती जा रही थी। फौज, पुलिस, होमगार्ड सबने घेर लिया। हसन जो उसका साथी था, जिसके साथ वो पढ़ा था, जिसके साथ उसने साथी और प्रतिद्वंदी बनकर अनेक मुकदमे लड़े थे, वो अब उसे भीगी भीगी आँखों से देख रहा था। एक बार झुककर उसने फिर कहा, तुम यहाँ इस तरह क्यों आए मिस्टर पुरी? मिस्टर पुरी ने इस बार प्रयत्न करके आँखें खोली और वे फुसफुसाए, मैं यहाँ क्यों आया? मैं यहाँ से जा ही कहाँ सकता हूँ? यह मेरा वतन है हसन, मेरा वतन। फिर उसकी यातना का अंत हो गया। धन्यवाद। कहानी थोड़ी लंबी हो गई, पर बहुत अच्छी कहानी थी। आप इस दर्द को समझ रहे होंगे, पार्टीशन के दर्द को, कि एक व्यक्ति कैसे बार बार वहाँ अपने पिंड को, अपने जगह को, अपने उस स्थान को देखने जाता है और वहाँ वालों को लग रहा है कि ये कोई हिंदुस्तान से भगाया हुआ मुस्लिम है और यहाँ घर वाले भी परेशान रहते हैं कि वो कहाँ चले जाते हैं और अंततः एक व्यक्ति उन्हें वहाँ पहचान लेता है और कि ये हिंदू है, वकील था, मुखबिर बन के आया है और उसे गोली मार देता है। चलिए, मुलाकात होगी अगली कहानी में। जय हिंद।